Hello friends, welcome back to my channel Examlok। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आया हूँ invironmental studies, पर्यावरण अध्ययन का फाइनल क्लास, जो कि हमारी रिवीजन क्लास है। और इसमें मैं आपको पूरी बुक से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराने वाला हूँ। वो भी आपको ऐसे कराऊंगा जैसे किसी ने नहीं कराया होगा। आपको एकदम अच्छे से फिगर के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा और आपको फिर याद करने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि वो आपके दिमाग में खुद ही बैठ जाएगा। ठीक है, तो मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस छांट लिए हैं जो हमको कराना है और जो पेपर में आएंगे भी आप लोग ये पेपर में देख लीजिएगा। पहला पेपर हमारा invironmental studies का है। तो पहली क्लास हम invironmental studies की रख रहे हैं। शायद ये एक पार्ट, दो पार्ट या फिर तीन पार्ट में कंप्लीट हो जाए। और सारे पार्ट्स आपको बहुत जल्दी जल्दी मिलेंगे, क्योंकि हमारे पास सिर्फ एक महीने बचे हैं और इसी महीने में हमें इतिहास रचना है। ठीक है, इतिहास रचना है। तो चलिए invironmental studies, ठीक है। और पहले बात तो आप सभी लोग चैनल शेयर कर दीजिए चैनल को, ताकि सभी लोग जितने भी स्टूडेंट हैं 3rd semester वाले वो सभी इस वीडियो में आ जाएं। और फिर हम शुरू करते हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं पर्यावरण क्या होता है, फिर उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि पर्यावरण सब्जेक्ट का ही नाम है, तो हो सकता है आपसे पर्यावरण के बारे में कुछ ना कुछ एक टॉपिक जरूर पूछे, एक क्वेश्चन। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। ये तो सभी को पता होगा, परिधन आवरण इज इक्वल टू पर्यावरण। ठीक है, परि का मतलब क्या होता है? चारों तरफ से। आवरण मतलब क्या? ढका हुआ। ठीक है, ढका हुआ, जो चारों तरफ से ढका होता है वो क्या कहलाता है? पर्यावरण। देखिए जैसे ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, इसमें बहुत सारे देश आते हैं। ठीक है, ये हमारी पृथ्वी है। पर्यावरण, परि मतलब क्या होता है? ये चारों तरफ से ढका हुआ। ठीक है, तो मतलब पृथ्वी में हमारी जो भी वस्तुएं पाई जाएंगी सभी चारों तरफ से ढका हुआ जो है, इसके अंदर जो है वो हमारा क्या कहलाएगा? पर्यावरण। ठीक है, अब पर्यावरण कितने प्रकार के होते हैं? पर्यावरण दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक भौतिक और एक क्या होता है? जैव पर्यावरण। ठीक है, और एक क्या होता है? जैव पर्यावरण। अब चलिए देख लेते हैं भौतिक के अंदर क्या क्या आता है। देखिए जैसे सूर्य हो गया, सूर्य, पृथ्वी, वायु, पदार्थ, मृदा, मृदा प्रदन, ये सभी किस में आ जाएंगे? भौतिक पर्यावरण में आ जाएंगे। और जैव पर्यावरण में क्या आएंगे? देखिए संस्कृति, व्यवहार, ठीक है, संस्कृति, व्यवहार, आचार, ये सभी क्या आएंगे इसमें, जैव पर्यावरण के अंतर्गत आएंगे। तो ये बेसिक था एक क्वेश्चन, बस इसको आपको याद रखना है क्योंकि ये आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। <coughs> अब चलिए हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जैव विविधता। तो आइए चलिए देखते हैं जैव विविधता क्या होती है। अब चलिए देखते हैं जैव विविधता क्या होती है। तो देखिए जैव विविधता क्या होती है ये मैंने पहले भी बताया है। अभी मैं आप लोगों से पूछूंगा तो आप लोग बताएंगे कि जैसे जीव कई प्रकार के होते हैं तो वो भी उनके कई प्रकार पाए जाते हैं, वही जैव विविधता कहलाती है। आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं, सही बोल रहे हैं, लेकिन इतने में आपको नंबर अच्छे से नहीं मिलेंगे, इतना आपको बताना काफ़ी नहीं है। तो इसीलिए हम लोग पर्यावरण पढ़ रहे हैं, तो इसीलिए हम लोग को मैप से फिगरेटिव माध्यम से पढ़े तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए मैं आपको फिगर के माध्यम से बताता हूँ। देखिए ये है दक्षिणी अमेरिका, ठीक है, साउथ अमेरिका है, और यहाँ क्या है, ब्राज़ील, यहाँ ब्राज़ील, ठीक है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा ब्राज़ील। और मैं क्यों बता रहा हूँ आपको ब्राज़ील, ये आप अब देखेंगे। देखिए सबसे ज़्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है। देखिए आपको दो तीन पॉइंट ऐसे लिखने हैं जो चेक करने वाला हो, अगर वो भी चेक करे तो उसका भी दिमाग हिल जाए थोड़ा, ठीक है, और वो आपको पूरे पूरे नंबर दे जा सके, ठीक है। देखिए सबसे ज़्यादा जैव विविधता भूमध्य रेखा पर, ठीक है, भूमध्य रेखा पर होती है। सबसे ज़्यादा जैव विविधता भूमध्य रेखा पर होती है। देखिए ये हमारा ग्लोब है, पृथ्वी है पूरा, इसमें तीन तरह की रेखाएं होती हैं, कर्क रेखा, भूमध्य और तीसरी मकर रेखा, ठीक है। और जो हमारी पृथ्वी, पृथ्वी नहीं भारत है जो हमारा, वो कर्क रेखा पर पड़ता है, ठीक है। और जो ये दक्षिणी अमेरिका है, देखिए यहाँ उत्तरी अमेरिका है और ये दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। और दक्षिणी अमेरिका में यहाँ ब्राज़ील है और ये भूमध्य रेखा पर पड़ता है। और ब्राज़ील में ही हमारी अमेजन नदी है, ठीक है, अमेजन नदी है। और अमेजन नदी में क्या होता है, सबसे ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है, सबसे ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है। देखिए अमेजॉन के जंगल आप लोगों ने सुना होगा, काफ़ी फेमस है, और उसमें अमेजॉन नदी भी है, सब विश्व की सबसे बड़ी नदी, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, ब्राज़ील। ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इसको तो आपको लिखना ही है कि कई पृथ्वी पर कई तरह के जीव पाए जाते हैं, पृथ्वी पर जीवों की कई तरह की प्रजातियां पाई जाती हैं, जीवों की कई तरह की प्रजातियां पाई जाती हैं, जिन्हें हम लोग जैव विविधता कहते हैं, ठीक है, जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं, जैव विविधता कहते हैं। इतना आपको लिखने के बाद आपको ये दो तीन पॉइंट्स उसमें दिखाने होंगे, ठीक है, और आपको ये फिगर भी दिखाना होगा। अगर आप फिगर से दिखाएंगे तो आपको अच्छे पूरे मार्क्स मिलेंगे। अगर आप लोग साउथ इंडिया का, साउथ अमेरिका का मैप भी बना देंगे तो आपको और भी अच्छे मार्क्स मिलेंगे, जो कि ऐसे बनता है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, वहाँ एकदम क्लियर तो देखा नहीं जाएगा, पर आप लोग कैसे भी बना सकते हैं, ठीक है। ऐसे आप लोग बना के यहाँ ब्राज़ील दर्शा देंगे, अमेजन नदी, ठीक है। यहाँ अगर आप लोग ऐसे दर्शा देंगे, दिखा देंगे तो आपको पूरा नंबर अच्छे से मिल जाएगा, ठीक है। जैव विविधता लगभग हर बार ही क्वेश्चन पूछा जाता है और इस बार भी पूछा जाएगा, और आप लोग पेपर में देख लीजिएगा ये, ठीक है। ये तो था हमारा पहला क्वेश्चन। आप लोग को कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं ग्रुप के माध्यम से या फिर टेलीग्राम पे आपको बता दूंगा, या फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको बता दूंगा। तो I think ये आपको समझ में आया होगा। चलिए अब हम लोग अपना थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। ये सेकंड था हमारा। और अगर आप जैव विविधता में प्रजातियों की संख्या भी लिखना चाहते हैं तो वो भी लिख सकते हैं। जैसे शैवाल की लिख दीजिएगा चालीस हज़ार, ठीक है। शैवाल की प्रजातियों की संख्या चालीस हज़ार है। और इसमें मैं आपको बता दे रहा हूँ कवक की लिखा, लिख, लिखा दे रहा हूँ बहत्तर हज़ार। देखिए जो ईजी जी हैं आपको याद हो जाए वही मैं लिखा रहा हूँ। प्रोटोजोआ इसकी भी चालीस हज़ार, ठीक है, इसकी भी चालीस हज़ार। और कीट, उच्च ऊंचे पौधे, ऊंचे पौधे की सबसे ज़्यादा है, ठीक है, नहीं ऊंच, कीट, कीटों की सबसे ज़्यादा संख्या है, देख लीजिए कीटों की सबसे ज़्यादा है प्रजातियाँ दस लाख पच्चीस हज़ार, ठीक है। उसके बाद ऊंचे पौधे के हैं, उच्च पौधे दो लाख सत्तर हज़ार, ठीक है। तो ये सब अगर आप लोग चाहें तो लिख सकते हैं। जीवाणु देखिए, बैक्टीरिया चार हज़ार, ठीक है, बहुत कम है पर फिर भी इतने काफ़ी हैं, ठीक है, लिख दीजिएगा आप लोग। देखिए इसके बाद हमारा तीसरा पॉइंट है फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण। आइए इसको समझते हैं कि प्रकाश संश्लेषण क्या होता है। देखिए हम वृक्ष बना लेते हैं, एक ट्री बना लेते हैं, ठीक है, ये बन गया हमारा ट्री। यहाँ पर एक सन बना लेते हैं, सूरज।
अब ये क्या आ रही है, प्रकाश आ रहा है, ठीक है, कण और तरंग दोनों के रूप में आता है प्रकाश। ये प्रकाश आ रहा है, ये क्या है, इसकी पत्तियां हैं, ठीक है, ये इसकी पत्तियां हैं। अब क्या होता है देखिए, पत्तियां हरी क्यों होती है, क्लोरोफिल के कारण, क्लोरोफिल के कारण। क्लोरोफिल की खोज किसने की थी, सिम्पर, ठीक है, सिम्पर नामक वैज्ञानिक, सिम्पर, सिम्पर नामक वैज्ञानिक ने क्लोरोफिल की खोज की है। और देखिए ये जो इसके जड़ होते हैं पेड़ों के, जड़ नहीं हम बोलेंगे इसके, इसको हम रंध्र बोलते हैं, इंग्लिश में इसको स्टोमेटा बोलते हैं, स्टोमेटा, ठीक है। और इसको सी ओ टू मान लेते हैं, कुछ भी सी ओ टू, ठीक है, गैस होती है। अब देखिए जो हमारी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है उसमें जो हमारी पेड़ की पत्तियां हैं वो क्या लेती हैं, प्रकाश, वो प्रकाश लेती हैं, ठीक है। और जो हमारा सी ओ टू है उसको कौन लेता है, ये रंध्र, ठीक है, पेड़ के जो रंध्र होते हैं, ठीक है, पेड़ की जो टहनियाँ होती हैं, रंध्र होते हैं, वो हम क्या लेते हैं, सी ओ टू लेते हैं। और जो पेड़ की पत्तियाँ होती हैं वो क्या लेती हैं, प्रकाश, ठीक है, वो प्रकाश की विकिरण ऊर्जा लेती हैं, ठीक है, प्रकाश की विकिरण ऊर्जा, ठीक है, ये लेती हैं। और यहाँ जड़ों को जल चाहिए, ठीक है, जो जल हम देते हैं वो जड़ों को सिर्फ चाहिए, जो जाइलम की, जाइलम के द्वारा, जो जाइलम के द्वारा पत्तियों तक पहुंच जाता है, ठीक है, जो जाइलम के द्वारा पत्तियों तक पहुंच जाता है जल। और हमें ये पेड़ हमें क्या देता है, ऑक्सीजन प्लस ग्लूकोज, ठीक है, ऑक्सीजन प्लस ग्लूकोज देता है। इसका मैं, अ, केमिकल रिएक्शन थोड़ा करके देखता हूँ। Two H, uh, two H two O, H two plus O two, ठीक है। अगर आप लोग इतना लिख देंगे, इतना लिख देंगे प्रकाश संश्लेषण के बारे में तो आपको एग्जामिनर हंड्रेड परसेंट नंबर देगा। और अगर आपसे कुछ भी पूछे, जैसे, अ, जल चक्र पूछ ले, तो देखिए यह है बादल, ठीक है, बादल से वर्षा होती है, ठीक है। चलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये आपकी किताब में है इसलिए मैं आपको ये जल चक्र बता दे रहा हूँ। प्रकाश संश्लेषण में आप लोग एक दो लाइन लिख लेंगे, आप लोग फिगर जरूर बनाइएगा, ठीक है, फिगर बनाएंगे तभी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। आप लोग लिखेंगे नहीं चल जाएगा, लेकिन आप लोग फिगर नहीं बनाएंगे तब आपको एग्जामिनर नंबर नहीं देगा, ठीक है। देखिए बादल से वर्षा के द्वारा जल नदियों तालाबों में पहुंचता है, ठीक है, नदी तालाब में पहुंचता है।
और नदी तालाब से जैसे पेड़ पौधों में, ठीक है, और फिर वा-, वाष्पोत्सर्जन, ठीक है, वाष्प का उत्सर्जन, वाष्पोत्सर्जन द्वारा भाप बनकर फिर वायुमंडल में पहुंच जाता है, ठीक है, फिर वायुमंडल में पहुंच जाता है। यही क्या है हमारा वाटर साइकिल, जल चक्र। ये क्या है हमारा वाटर साइकिल, जल चक्र, ठीक है। यही क्रिया हमारा दोबारा होती रहती है, ठीक है, जल चक्र। तो यह था हमारा तीसरा क्वेश्चन। और अगर आपसे पूछा जाए कि जो हमारी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है वो भौतिक क्रिया है तो या रासायनिक, तो हम क्या बोलेंगे, रासायनिक, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया रासायनिक क्रिया है। और अगर हमसे क्वेश्चन में बोल दे क्यों, अगर हमसे क्वेश्चन में बोल दे क्यों, तो फिर क्यों, क्योंकि हम इस क्रिया को दोहरा नहीं सकते, ठीक है, क्योंकि हम इस क्रिया को दोहरा नहीं सकते। अगर हमको, अ, जैसे, अ, वो ग्लूकोज और ऑक्सीजन मिल गया तो अब हम इससे ये क्रिया दोहरा नहीं सकते, इसीलिए ये क्या होगा, रासायनिक क्रिया होगा, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। ये क्या होगी, भौतिक क्रिया, ठीक है, भौतिक क्रिया, ये फिर से दोहरा रहा है, इसीलिए क्या है, भौतिक क्रिया, ठीक है। तो चलिए इसके बाद कुछ टॉपिक्स जैसे एसिड रेन, अम्ल वर्षा जिसको हम लोग बोलते हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट, ग्लोबल वार्मिंग और बहुत से टॉपिक हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। ये हमारा पार्ट वन है। देखिए मैं बहुत छोटे-छोटे पार्ट्स बना रहा हूँ, ज़्यादा बड़े-बड़े पार्ट्स नहीं बना रहा हूँ ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो और आपको समझ में आए, ठीक है। तो ये पार्ट वन है। पार्ट टू में मैं ये सभी और कुछ और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स कवर करूँगा, ठीक है। जैसे ठोस, अ, अपशिष्ट पदार्थ हो गया, सॉलिड, ठीक है, सॉलिड वेस्ट मटेरियल्स, ये सभी हम सेकंड पार्ट में, अ, कवर करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो लोग नहीं किए हैं, और जो लोग हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए वो लाइक कर देंगे। जल्द ही मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, लेकिन पढ़ते ज़रूर रहिए क्योंकि पेपर आ गया है, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत।